फ्रेंड्स, ehtesham के चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें और नोटिफिकेशन आपको ताकि मिलती रहे और फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, आज मैं फिरनी की रेसिपी बताने वाली हूँ। इसके लिए मैंने 75 ग्राम चावल लिया था और इसे मैंने अच्छी तरह से मिक्सी जार में पीस लिया है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी इसी तरह से रहेगी। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैंने लिया है एक लीटर दूध। देखिए फ्रेंड्स, ये एक लीटर दूध है। मैंने डायरीज़ का दूध इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो गाय, भैंस किसी भी चीज़ का या पैकेट वाला कोई भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये आपके ऊपर डिपेंड है, आप जिसका चाहें उसके ऊपर कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए अब हमें क्या करना है, इसे अच्छी तरह से दूध को डाल देना है चावल के साथ ही फ्रेंड्स। ये देखिए, उसके बाद मैंने गैस जला लिया है। गैस जलाने के बाद देखिए फ्रेंड्स, इसे हमें अच्छी तरह से चलाते रहना है। फ्रेंड्स, हमें इसे अच्छी तरह से चलाते रहना है क्योंकि अगर हम इसे चलाना रोक देंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे, जिसकी वजह से हमारी फिरनी बिल्कुल भी अच्छी नहीं होगी फ्रेंड्स। इसी के लिए हमें अच्छी तरह से इसे चलाते रहना है, हमें इसमें लम्स नहीं आने देना है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, हमें इसी तरह से करते रहना है। प्लीज़ फ्रेंड्स, मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए ताकि मेरा चैनल ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो हो और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए फ्रेंड्स। प्लीज़ आप लोगों की सपोर्ट की मुझे ज़्यादा ज़रूरत है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब इस तरह से देखिए इसमें हमें चलाते ही रहना है। देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल थिक होते जा रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से हमें इसे अच्छी तरह से इसी तरह से चलाना है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से ही ये थिक हो जाएगा। आप प्लीज़ फ्रेंड्स इसे रोकना, रोकिएगा मत, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएगा। इसे हमें अच्छी तरह से चलाते ही रहना है फ्रेंड्स। ठीक है, उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैंने लिया है 200 ग्राम मावा। इसमें 200 ग्राम मावा दिया है फ्रेंड्स। आप चाहें तो इसमें और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, मावा 300 भी दे सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ 200 ग्राम लिया है। आप चाहें तो इसमें दो मेज़रमेंट के हिसाब से देखा जाए तो इसमें 300 ग्राम मावा पड़ेगा। परफेक्ट मेज़रमेंट ऐसा ही है, पर ऐसे भी अच्छा लगता है फ्रेंड्स। अगर आपको बिल्कुल ही रेस्टोरेंट जैसा चाहिए तो आप इसमें 300 ग्राम मावा ऐड करें। मैंने 200 ग्राम ही ऐड किया है फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, हमें अच्छी तरह से इसे चला लेना है ताकि मावा हमारा बिल्कुल चावल में और दूध में मिक्स हो जाए। ठीक है फ्रेंड्स, और आप साथ ही कमेंट भी कीजिए और हमें बताइए कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये थिक होता चला जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैंने लिया है काजू। मैंने काजू 100 ग्राम लिया है और इसे मैंने अच्छी तरह से इसमें पीस करके डाल दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, काजू को हमें बिल्कुल ही बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा हमें दरदरा रखना है ताकि हमारे फिरनी में इसमें टेस्ट आए काजू का।
छोटा छोटा टेस्ट आएगा तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा अगर हम दरदरा पीसेंगे तो फ्रेंड्स। इसी के लिए हमें दरदरा रखना। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक डेढ़ सौ ग्राम चीनी डाला है, इसमें एक कप है। मेज़रमेंट देखा जाए तो ये दो, डेढ़ सौ ग्राम का है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, इसे आप अगर चाहें तो ज़्यादा ही मीठा पसंद है तो फिर आप और थोड़ा ज़्यादा ऐड कर सकते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा सा कलर डाला है, ये ब्राउन येलो कलर है, मुझे थोड़ा सा येलो शेड में चाहिए तो मैंने थोड़ा कलर डाला है। आपको अगर नहीं चाहिए तो आप कलर स्किप कर सकते हैं, आपको बिल्कुल वाइट चाहिए तो स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा मुझे कलर डाल दिया है ताकि ये थोड़ा और ज़्यादा लुक दिखने लगे फ्रेंड्स, इसी वजह से। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से हमें अच्छी तरह से इसे और अच्छा थिक बना लेना है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से, देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें और अच्छा थोड़ा से बना लेना है फ्रेंड्स। इसी तरह से देखिए, देखिए फ्रेंड्स, ये किस तरह का दिख रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। यकीन माने आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त बनेगा फ्रेंड्स। देखिए उसके बाद हमें पता कैसे चलेगा कि ये थिक है, तो हमें एक कटोरी में इसे डाल देना है और थोड़ी देर के बाद देखना। देखिए फ्रेंड्स, ये जम गया है, मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। अब हमें इस कंडीशन में हमें उतार लेनी है हमारे फिरनी को। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आप चाहें तो जिसमें चाहें उसमें आप इस तरह से जमा सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने इस तरह से सारे में अपनी फिरनी को रेडी कर लिया है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी कैसी लगी आप लोग ज़रूर से ज़रूर कमेंट कीजिए, लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा हमें सपोर्ट भी कीजिए। Okay friends, bye friends.